आप सबी को मेरा अपर नाम, Herbal Remedies and Nature Steger में आपका स्वागत है, मित्रो आज अती बला की बात करेंगे, Indian Mellow या Kangi, Abutilon Indicum, Malwesi का ये प्लांट है, और Highly Medicinal प्लांट है, वैसे तो ये विभिन परकार के रोगों में इस्तमाल किया जाता है, लेकिन आज हम कुछ विशेश उप रख सकते हैं, साथ ही इसके जो फ्रूट्स आप देख रहे हैं, इसके अंदर इसका बीज होता है, आप इसका बीज देखिए, इसके जो बीज है, ये इस परकार से आपको इसमें दिख रहा होगा, बीज आप देख पा रहे होंगे, कितना सुन्दर इसका बीज है, इसको ह भींचो हम एकठा करके रख लेते हैं और बीज का डिकोप्शन बना अगर देते हैं तो आर्थाइटिस की समझ्या का निवारन करता है बीज दिंच के आंदर लैक्जचिव प्रोपर्टी होती है तुराने से पुराने construction को दूर करता है बीज मुत्र क्रच की समश्या को भी दूर करता है मुत्र क्रच की समश्या kidney disorders related समश्या है उसका यह निराकरण करता है साथियो मूल रूप से यह प्लांट कफव और वात जनित रोगों के निवारन के लिए इस्तमाल में लाया जाता है कई बार ब्रॉंकाइटिस या अस्तमा की समश्या भी हो जाती है उसके निराकरण के लिए आप समस्त प्लांट का डिकॉक्शन बना कर और उसमें सहद मिला कर सेवन करेंगे तो बहुत अच्छा ये कारे करता है इस प्लांट का पंचांग एफ्रो कौने हैं ओनको रेगॲेट करने का का रहता है बीर दिर आप देखेंगे कि यह है अफ्रोडाइसिक एक्टिविटी के साथ साथ एस जासाथ एक्टिव सर्टी इस प्लांट की एंटी ल्च्टी Gill ऑल एक्क्टिवीटी आं टी एन्टी एल्लिबास inhist टी एक्टिशन एक्ट कारकार के रोगों में असाध्य रोगों में भी इस्तमाल में लाए जाता है यह वंडर्फुल इम्मीनो मोडुलेटर भी है डायबिटीस के निवारन के लिए भी इसका उप्योग किया जाता है लिवर लंग्स और किडनी उन तीनों के रेमेडियेशन में बहुत अच्छा यह स्कॉर्पियन बाइट से या फिर किसी ऐसे कीट के दंस के विश से सूजन हो जाती है या फिर हमें पता नहीं चलता है कि घाव किस कारेंट से हुआ है तो आप इसके पत्रों का लेब भी लगा सकते हैं नैचुरल एंटीडोट का यह कार्य करता है यह है घाव को भरने का औ और अगर वाइल्ज हो गए हो फोड़ या फुनसी के समस्चा हो तो हमें इसके यह जो पत्र और फूल देख रहे हैं इसको पेस्ट बनाकर लगा देना चाहिए असानी से उनको दूर कर देता है कई बार मित्रों वेरिकोजवीन के समस्चा भी हो जाती है तो वेरिकोजवी की साथ साथ पीते रहें आप देखेंगे कि वेरिकोजवीन की समस्चा बहुत आसानी से ठीक हो जाती है इसकी पंचांग का अगर आप फ्यूम्स भी लेंगे तो अस्तमा में वह भी फायदा करती है एंटी डायरियल एंटी डिसेंट्रिक एक्टिविटी के लिए भी होल प आप लिव्स का पेस्ट बना कर लगा सकते हैं लिव्स का पेस्ट घने काले बालों के लिए आप लगा सकते हैं बीज का उपयोग आप वाजी करण के लिए एंटी फंगल एक्टिविटी के लिए किड्नी डिसोर्डर्स के रेमीडियेशन के लिए लेक्जेटिव समच्छा को दूर करता है कई बार सरीर के अंदर inflammation की समच्छा हो जाती है जिनके कारण हमें नहीं पता होते हैं ambiguous inflammatory disorders को यह सही करने की छमता रखता है प्लूराइटिस की समच्छा हो मायो काइडाइटिस की समच्छा हो उन सब के निवारन के लिए भी इसका उपयोग में लाया जाता है nephron की filtration rate को बढ़ाता है अस्तमा के patients में मित्रो कया होता है कि यह expiratory force volume को बढ़ाता है expiratory volume capacity को बढ़ाता है इस परकार से यह wonderful magical कारिये करता है आप इसको sun reduction कर सकते हैं औस दिये गुणों के लिए आप इसको गमले में लगा सकते हैं गमलों में लगाए हुए plant के secondary metabolite औस दिये तब तो ज़्यादा बायो सिन्तिसाइज हो जाते हैं यह plant soil से heavy metals को भी ले लेता है तो कई बार फायदे के जगे नुक्षान भी हो सकता है तो इसलिए इसकी agroclimatic conditions इसकी लगी हुई परिष्टितियां विशेश महत्व रखती हैं अच्छे औस दिये गुणों के लिए आप इसको organically cultivate कीजिए आप इसको अपने गम्रह में लगाईए बीज के माध्यम से आसानी से हो जाता है और बीज जैसे हमने आपको दिखाए हैं इसको आप powder बनाके या बीज को रख सकते हैं बीज से भी यह propagate कर जाता है आपके स्वा for the health updates thank you कर दिए